गुजरे समय को ना भूल पाना और उसकी याद को मख़बरे, कुउं, पथरों और रोजों के शकल में स्मृतिचिन स्वरूप बना कर सहेजना चरकाल से ही हमारी परंपरा रही है समय की रेत को हटाकर, जब इन स्मृतिचिन्हों को दुनिया के सामने लाया जाता है, तब ये प्रकृती और संग्रक्षन के प्रती हमारे पूर्वजों की सजक्ता से भाव विभूल भी कर देते हैं इसी तरह का एक अनोठा स्मृतिचिन है, रानी की वाव रानी की वाव, जिसे ग्यार्वी शताब्दी में रानी उदयमती ने अपने पती देवंगत राजा भीमदेव प्रतम की याद में बनवाया था गुजरात राजे के एमदबाद से 140 किलोमीटर दूर स्थे थे एक एतिहासिक जिला पाटन जो की सोलंकी राजवंश की राजधानी हुआ करती थी तब इससे अनिहल वाड़ा कहा जाता था लेकिन यहां की प्रसिद्ध पटोला साडियों के नाम पर इसका नाम पाटन पढ़ गया यहीं पर स्थित है राणी की वाव एक ऐसी अनूखी बावडी जो सरस्वती नदी में आए बाहर की वज़े से लंबी अवधी के लिए दुनिया की नजरों से ओज़ल रही 1980 में भारतिये पुरातत्व सर्वेक्षन संस्थान के पुरातत्व विदों ने जब इस बावडी के उपर से रेत को बाहर निकाला तब ये बहुत ही दैनीय स्थिती में थी ये पुरातन विदों के अथक परिश्रम का ही फल है कि ये वाव आज विवस्थित रूप से संग्रक्षित है उस समय इसमें साथ मंजिले बनवाई गई थी जिसमें से आज पाँच मंजिले ही सुरक्षित बचपाई है इस बावडी का प्रारंब तोरण द्वार से होता है 64 मीटर लंबी और 20 मीटर चोड़ी इस वाव के अंतिम छोड़ पर कुआ है एक परावर्तित मंदिर के शकल में बनी ये वाव उस काल के शिल्पियों वा कारिगरों की दक्षता की पराकाश्ठा को दर्शाता है भावे कलाकृतियों वा शिल्प की बारेखियों को अपने में समेटे हुए इस वाव की हर एक मंजिल, हर एक सौपान, पत्थरों पर गढ़ी हुई गाथा का बखान करते हुए प्रतीत होते है वाव के असल स्वरूप में साथ मंजिलों पर एक सो आठ से भी अधिक मूर्थियां थी योगिनी, नाक कन्याए, वामन, नर्सिंग, बराह, आदी, विश्णु के दसावतारों को बहुत हिबारेखि से पत्थरों पर उके रह गया है क्या हुए क्या जी क OD्र प सब्सक्राइक पर प क्याक से लगामन, वामन, मुक्षक के विबा ससना से अपनिा मुए रह पह जख़ए हर मन्जिल पर एक चौकूर सुसज़ज़ छट है ये चट चार स्तंभों पर टिकी हुई है इस चट की विशेष्टा है किसके प्रतेक स्तंभ के उपरी भाग पर कीचक की आकरिती बनी है कीचक महभारत काल में मत्से राज का शक्तिशाली सेनापती था जिसका वध भीम द्वारा किया गया था आखरी मन्जिल पर विराजमान है शिष्षाई विश्णू जो क्षीर सागर में ध्यानमगन है यहीं पश्यम में स्थित है तीस मीटर गहरा कुआ जल इस मंदिर का मुख्य देवता है इसका एक कारण ये भी हो सकता है कि जैसे मनुशी के शरीर में स्थित साथ चक्रों से प्रिरित है ये साथ मन्जिले हर मन्जिल पर भाव विभोर कर देने वाले विहंगम द्रिश्य और इनको पार कर जाने वाला निर्वान यानी जल को प्राप्त कर लेता है यहाँ जल अध्यात्मिक्ता से जुड़ा है ऐसा पाया गया है कि कोई पच्चास साथ साल पहले तक वाव के आसपास आयरुवेदिक पेड़ पौधे उगे हुए थे जिसकी वज़ह से कोई का पानी रुगाणो रोधक बन गया था जो उस समय के लोगों को अनेक जान लेवा बीमारियों से बचाता था हमारे देश भारत में बावडियों को उपियोग सदियों से जल संग रहन छाया प्रदान करने के लिए तथा सामुदाए केंदर के रूप में किया जाता रहा है साथ सोपान युक्त जल वाली ये बावडि 27 मीटर गेहराई तक बनी है जहां आगंतुक गर्मी से बचने के लिए भी एकत्रत होते थे वास्तव में अपनी उदक्रिष्ट निर्वान शेली और स्थापत्य कला की वज़े से भी इसे सभी बावडियों की रानी यानी की रानी की बाव कहा जाता है 22 जून 2014 को युनिसकों ने इसे विश्व विरासत स्थलों की सूची में सम्मिलित किया है पाटन के गौरवशाली इधिहास में रानी की वाव वो मील का पत्थर है जिसे देखने के लिए लोग दूर दूर से यहां आते हैं यहार रेलमार के अलावा बस और प्राइविट टैक्सी से भी आसानी से पहुचा जा सकता है जल संग्रक्षन का साधन मात्र ना होकर ये वाव जिस तरह से उस काल के सामाजिक ताने बाने में रची बसी हुई थी आज के मानव के लिए चर्चा का विशे है आज के लावा रची आसाओ बस्टों को ने रचा होग जाएब होग ताने मस को जाएब। कर दो कर दो कर दो